हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे सिक्स स्टैंडर्ड की ज्योग्राफी का चैप्टर सिक्स, जिसका नाम है Importance of Oceans. In the previous standard we have studied the lithosphere and hydrosphere of the earth, the proportion of land and water on earth, and also the major oceans. Note the area of each ocean given in the following table. अब तक पिछली क्लासेस में हमने लिथोस्फीयर और हाइड्रोस्फीयर के बारे में पढ़ा और कितना प्रोपोर्शन लैंड है और कितना वाटर है अर्थ पे इस बारे में और मेजर ओशियंस के बारे में पढ़ा। नीचे एक टेबल गिवन है जिसमें ओशियंस का एरिया मेंशन है। आइए देखते हैं। सबसे बड़ा है पैसिफिक ओशियन जिसका एरिया है sixteen crore sixty two lakhs forty thousand nine hundred seventy seven square kilometres. Atlantic का है eight crore sixty five lakh fifty seven thousand four hundred two kilometre square kilometres. उसके बाद है इंडियन ओशियन जिसका एरिया है seven crore thirty four lakhs twenty six thousand one hundred sixty three square kilometres. Southern Ocean का एरिया है two crore three lakh twenty seven thousand square kilometres. Arctic Ocean का है one crore thirteen two lakh twenty four thousand four hundred seventy nine kilometres square kilometres. The hydrosphere includes all the water bodies that exist on the earth. Hydrosphere में सभी आ, पानी के जो भी बॉडीज़ हैं वो आती हैं, चाहे वो ओशियन हो, आ, समुद्र हो, नदियाँ हो, या फिर उनकी कोई ट्रिब्यूटरीज हो, या लेक्स हो, या कोई रिजर्वर हो, या फिर अंडरग्राउंड वाटर हो। On the total global water 97.7% is contained in oceans. लेकिन जितना भी पानी धरती पर प्रेजेंट है उसमें से 97.7% जो है वो सिर्फ ओशियंस में ही प्रेजेंट है। अब हम पेज नंबर 32 पर मूव करते हैं। यहाँ पर एक एक्सपेरिमेंट है। Use the following ingredients: one bowl of rice flakes, one table teaspoon oil, one tomato and small onion diced. हम यहाँ पर uh, एक एक्सपेरिमेंट करेंगे जिसमें हम एक बर्तन लेंगे जिसमें हम पोहा लेंगे, एक चम्मच तेल, एक टमाटर और एक प्याज कटा हुआ, chilli powder to taste, chilli powder लेंगे। Mix all the ingredients well. Give the mixture to your to all your friends and ask them to taste it. Now add some salt to the mixture and taste it again. अब हम क्या करेंगे कि जो हमने मिक्सचर अभी तैयार किया वो सभी फ्रेंड्स को टेस्ट करने के लिए देंगे और उनसे और फिर हम उसमें नमक बाद में ऐड करेंगे और फिर उन्हें बोलेंगे कि फिर से टेस्ट करें। What difference do you notice in the dish you tasted earlier and later? क्या डिफरेंस हो अब आप, आप देखेंगे कि डिश में आया है पहले बिना नमक की और नमक वाली डिश में। What do you think made the dish really tasty? किस चीज़ से डिश में स्वाद बढ़ बढ़ गया है?
For what other purposes do you use last ingredient at home? तो लास्ट में जो हमने नमक ऐड किया था, आप और किस किस चीज़ में घर में वो यूज़ करते हैं। Discuss the source of this ingredient. तो ये पत, आपस में बा, बात कर रहे हैं अपने फ्रेंड से पत, पूछें कि जो इस नमक है उसका सोर्स कहाँ से है, नमक एक्चुअल में आता कहाँ से। Take some water in the steel dish. एक डिश, एक में, प्लेट में आ, पानी लें। It is better if the water is from a borewell. एक अगर वो आ, अच्छा होगा अगर वो जो पानी है वो कुएँ का हो। Keep the water in direct sunlight, उसको सनलाइट में रखें। Do not remove the dish until all the water gets evaporated. वहाँ से उस डिश को, प्लेट को धूप में ही पड़े रहने दें जब तक पानी पूरा भाप ना नहीं बन जाता। Observe the dish after the water has evaporated completely. जब पानी पूरा सूख जाए तो आप डिश के पास, उस प्लेट के पास जाके देखें। What do you see? Taste the substance in the dish. तो अब आप क्या देखते हो नीचे, और जो नीचे सब्सटेंस बच गया है उसका टेस्ट क्या है? तो जो नीचे बचा हुआ सब्सटेंस है एक्चुअल में वो नमक ही है। You must have noticed that all the water evaporated completely. A whitish layer is left in the dish. तो जब पानी सारा सूख जाता है तो उसके नीचे एक सफ़ेद सी चादर बच जाती है। If you taste it you will find it it is salty. तो जब आप उसको टेस्ट करेंगे तो उसका जो स्वाद है वो नमकीन होगा। You will realise that these are the salts in the water. तो इससे आपको ये पता चल जाएगा कि जो नीचे बचा हुआ पार्ट है वो नमक ही है। In drinking water the proportion of salts is quite low. जो हम पानी नॉर्मल पीते हैं उसमें नमक का जो पार्ट होता है वो बहुत ही कम होता है। Water from oceans and seas has a greater amount of salt, hence it taste salty. लेकिन जो समुद्र का पानी होता है उसमें नमक की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा होती है, इसीलिए नमक आ, समुद्र के पानी को अगर टेस्ट करो तो काफ़ी नमकीन सा स्वाद होता है उसका। अब हम पेज नंबर थर्टी थ्री पर मूव करेंगे। There is abundant aquatic life in the oceans. पानी के नीचे बहुत बड़ी तादाद में प्राणी रहते हैं। बहुत सी मछलियाँ, बहुत सी तरह के जीव जंतु पाए जाते हैं पानी के नीचे। From the microscopic plant planktons to huge whales, different types of living things are found in the oceans. छोटे से प्लैंक्टन्स जिनको हम अपनी आँखों से भी नहीं देख सकते, उनसे लेके अर्थी धरती पे धरती पे रहने वाले सबसे बड़ा जीव जो है वेल्स, वो सब पानी के अंदर पाए जाते हैं। Once they die their remains accumulate in the oceans. जब वो जानवर मर जाते हैं तो उनकी जो डेड बॉडी होती है वो पानी के नीचे ही इकट्ठी होती रहती हैं। All rivers flowing from the mountains और hilly areas finally meet the oceans. और जो भी नदियाँ हैं जो बहती हैं वो एंड में जाके ओशियंस में ही मिल जाती हैं। Sediments from eroded lands, trees and bushes flowing with the water, dead remains etcetera enter the ocean with the river water. और समुद्र नदियों के आसपास जो भी वो अपने आसपास की ज़मीन को जो बाहर साथ में बहा ले जाती हैं या पेड़ पौधों मर के अंशों को या फिर कुछ भी उनके, उनमें जो मरे हुए जीव होते हैं उनकी बॉडीज़ को, वो सब एंड में जाके ओशन में ही मिल जाते हैं। In both the above processes the dead remains decompose releasing releasing various minerals and salts in the ocean water. तो अब जो भी ऊपर का पार्ट जो है वो समुद्र में जब पहुँचता है तो वो डिकम्पोज होने लगता है और एंड में वो सॉल्ट के फॉर्म में ओशियन में बच जाता है और और से और बहुत से अलग खनिज पदार्थ भी वहाँ पर इकट्ठे हो जाते हैं। Volcanic eruptions occur on the land. Similar volcanic eruptions take place in the ocean as well. जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जब ज्वालामुखी जो है ज़मीन के ज़मीन के ऊपर भी फटते हैं, वैसे ही ज़मीन के नीचे, पानी के नीचे भी ऐसे ही ज्वालामुखी अक्सर फटते रहते हैं, जिनकी वजह से अक्सर पानी के अंदर भूकंप या फिर सुनामी भी पैदा हो जाती है। During the volcanic eruption different minerals, ashes, salts and gases are added to the water. तो जब ऐसा कोई ज्वालामुखी फटता है तो उसकी वजह से बहुत से खनिज, उसकी राख, नमक ये और गैसेस जो है ये पानी में मिल जाती हैं। This increases the level of salts and minerals in the ocean water. इसकी वजह से भी जो समुद्र के अंदर जो पानी आ, पानी में जो नमक की क्वांटिटी है और जो मिनरल्स हैं वो काफ़ी बढ़ जाते हैं, ऐड हो जाते हैं। Due to the continuous evaporation of ocean water the proportion of salt increases. लेकिन समुद्र का पानी जो है लगातार इवेपोरेट होता रहता है और ये चीज़ें लगातार इकट्ठी होती रहती हैं, तो इस वजह से समुद्र के पानी में नमक का प्रोपोर्शन जो है, नमक का लेवल जो है काफ़ी बढ़ता रहता है। All these things make the ocean water salty. इस वजह से समुद्र का पानी जो है वो नमकीन होता रहता है। The salinity of ocean water is different at different places. और हर जगह पर नमक, पानी का, पानी में नमक का लेवल समुद्र में अलग अलग होता है। Salinity is expressed in terms of mils. हम इसे मिल्स की फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं, M I L S, particles per thousand, means एक पर थाउजेंड में कितने पार्टिकल्स हैं सॉल्ट के। The average salinity of ocean water is thirty five percent. जो एवरेज है, मतलब पूरे समुद्र की अगर हम देखें, धरती पर जितना भी समुद्र है तो उसकी एवरेज जो है वो थर्टी फाइव परसेंट है। The Dead Sea is known to have the maximum salinity. Dead Sea की जो है uh, सबसे ज़्यादा वहाँ पर सैलिनिटी पाई जाती है, जो कि है three hundred and thirty two percent. We obtain salt from the salty waters. हम नमक जो है वो ऐसे ही समुद्री पानी से ही प्राप्त करते हैं। Salt as a substance is obtained by constructing salt pans in the coastal areas. वहाँ जो कोस्टल एरिया है वहाँ पे हम सॉल्ट पेन्स बना देते हैं और वहाँ पर जो नमक फिर है, जैसे ही समुद्र का बहाव जब उस तरफ आता है तो वो पीछे अब नमक छोड़ जाता है और वहाँ का पानी भाप बनकर उड़ जाता है। Salt is an item in the our diet. और नमक जो है हमारी डाइट का एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है। Many minerals like phosphorus, sulfates, iodine etcetera are also obtained from the sea. Phosphates, sulphates, iodine और ऐसे कई और सब्सटेंस जो हैं वो हमें समुद्र से ही मिलते हैं। We depend on oceans to some extent for minerals. हम काफ़ी हद के हद तक समुद्र पर ही इन चीज़ों के लिए डिपेंडेंट रहते हैं। आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि कैसे कोस्टल एरियाज़ में हम नमक इकट्ठा करते हैं। अब हम पेज नंबर थर्टी फोर पर चलते हैं। Many of us include fish in our diet. और बहुत से लोग जो हैं मछली खाते हैं। We get fish from rivers, lakes and seas. और जो आ, मछली के जो मेन साधन है, कहाँ से हमें सोर्स जो प्राप्त होती है, नदियों से, लेक से या फिर समुद्र से। The proportion of fish in seas is much greater than those in the rivers and lakes. और इसमें से जो समुद्र में जो मछलियाँ पाई जाती हैं उनकी क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू नदियों और लेक्स में। Catching marine animals is a large scale activity in the world over. और आ, समुद्री जीवों को पकड़ना जो है वो बहुत बड़ी ही एक्टिविटी, बहुत लार्ज स्केल एक्टिविटी है, बहुत बड़ी क्वांटिटी में पकड़ा जाता है पूरे संसार में। It is one of the ancient occupations of human beings. संसार आ, बहुत पुराने समय से ही इंसान की आ, इंसान का कमाने का ज़रिया यही रहा है। Though food is the major purpose of the active of this activity, marine animals are also used for production of fertilizers, pharmaceuticals and also in research. जब हम मेन पर्पस जो है इन एनिमल्स को पकड़ने का वो खाना ही है, लेकिन फिर इन इन एनिमल्स को खाद बनाने के लिए, दवाइयों में इस्तेमाल करने के लिए और रिसर्च के लिए भी पकड़ा जाता है। In India people mainly consume prawns, in clams, crabs, sea seer fish, mackerel, pomfret, Indian shark, Indian salmon etcetera. India में प्रॉन्स हो गया, क्लैम्स हो गया, क्रैब्स हो गए, seer fish, mackerel, pomfret, Indian shark और इंडियन सैलमन्स की काफ़ी कंजम्पशन की जाती है। Many other types of marine animals are consumed in different parts of the world. और ये तो सिर्फ इंडिया की कंजम्पशन है मेन मेन जो है, इसके अलावा और भी बहुत से एनिमल्स हैं जो पूरे वर्ल्ड में खाए जाते हैं, जिनको कंज्यूम किया जाता है। The life of Uh, people from countries uh, that have a coastline largely depend on the sea, especially if these are there are very few uh, other occupations. जो कंट्रीज़ जिनकी जो कोस्ट लाइन जिनका समुद्र जिनका uh, समुद्र तट से काफ़ी बड़ा एरिया लगता है वहाँ पर आ, स, ये समुद्री आ, इन जीवों से काफ़ी लोगों का अपना घर आ, घर चलता है। उनकी ये मेन ऑक्यूपेशन है। Like Seychelles, Mauritius, Maldives etcetera are are some of these. ये इसी तरह के कुछ देशों के एग्जाम्पल हैं। तो यहाँ पर एग्जाम टेबल दिया गया है। The above table records the maximum and minimum temperatures from uh, some places located between 30 degree and 40 degree north parallels. Study the table and do as directed. इसमें टेबल दिया गया है कि अलग अलग कंट्रीज़ में कौन उन सिटीज़ के नाम, फिर उनकी कंट्रीज़ का किस देश में है, वहाँ का मीन टेम्परेचर मीन मैक्सिमम कितना होता है, मीन मिनिमम कितना है और उनकी रेंज ऑफ टेम्परेचर ब्लैंक है। तो वो हम यहाँ से पता कर सकते हैं अलग अलग सिटीज़ के बारे में। देखें कुछ क्वेश्चंस इसके बारे में दिए गए। Calculate the difference between the mean maximum and mean minimum temperatures and write it in the last column. ये जो दो कॉलम्स हैं इन दोनों के बीच का डिफरेंस निकाल के हमें लास्ट कॉलम में लिखना है। अब हम पेज नंबर 35 पर हैं। Highlight the rows for the places having the range of temperature over 10 degrees with red colour. तो जिनके बीच में इन दोनों के बीच का जहाँ का डिफरेंस जो है वो 10 डिग्री या उससे ज़्यादा का होगा तो उस एरिया वहाँ को हम रेड कलर कर देंगे। Colour other rows with blue, बाकियों को हम ब्लू कलर कर देंगे। Find the locations of these places from an atlas. Map की हेल्प से हम इन जगह की लोकेशंस को देखेंगे। Which places are closer to the ocean, इनमें से कौन से प्लेसेस ओशियंस के पास हैं। Tell whether the range of the temperature at these places is less or more. यहाँ पे टेम्परेचर जो है वो उसकी रेंज कम है या ज़्यादा। What might be the main reason leading to the differences in the temperature range of the different places. यहाँ पे जो टेम्परेचर की वेरिएशन इतनी है, यहाँ पे इसका क्या कारण हो सकता है। अभी पिछले चैप्टर में हमने टेम्परेचर के बारे में पढ़ा था, वहाँ से आप इसका पता लगा सकते हैं। In which thermal zone are all these places located. हमने अभी पिछले चैप्टर में वो भी पढ़ा था, अलग अलग थर्मल जोन थर्मल जोन्स कौन कौन से हैं, तो ये कौन सी सिटी किस थर्मल जोन के अंडर आती है वो भी आप देख सकते हैं। Which places are far away from oceans, कौन सी शहर हैं इनमें से जो समुद्र से काफ़ी दूर हैं। Do these places have a greater or smaller temperature ranges, और जो शहर समुद्र से दूर है वहाँ पर वहाँ का टेम्परेचर का जो गैप है वो बहुत ज़्यादा है या बहुत कम है। Mention the places having the smallest and greatest temperature ranges. अब वो प्लेसेस देखें, वो दो शहर चुनेंगे जहाँ पे गैप जो है बहुत ज़्यादा है और जहाँ बहुत कम है। Draw a graph for the see above data, use a proper colour scheme. उसके बेस पर हम इसका ग्राफ ड्रॉ करेंगे एक प्रॉपर कलर स्कीम के साथ।